हाई गाईज ओलन हिल पैंट रेएक चैनल पे आप सब लोगों का स्वागत है आज की वीडियो में आप लोगों को मैं जो लोन अप्लिकेशन का रिव्यू दूँगा इस अप्लिकेशन का नेम है कैश एलिफेंट तो गैश इस वीडियो के अंदर अब लोगों को मैं कैश एलिफेंट अप्लिकेशन का लोन पोर्स लाइप प्रूप के साथ दिखाऊंगा और यह बताऊंगा कि यह अप्लिकेशन रियल है या फेक है और यह अप्लिकेशन सच में लोन प्रोवाइट करता ही की नहीं और अब लोगों को इस अप्लिकेशन पे लोन के लिए अप्लिकेशन चाहिए या नहीं चाहिए तो गैश जोरू वीडियो को अब लोगिन तक देखेगा और गैश आर कोई चैनल पे नए विजिट किया तो जोरू चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ-साथ बेल आइकन पर प्रेश किजिए तक जब भी मैं कोई वीडियो अप्लोट करूँ सबसे पहले अब लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाए तो गैश चलिए आज की वीडियो शुरू करते है तो गैश एलिफेंट अप्लिकेशन को उपेंड करने के टाइम पहला इंटरफेस आएगा सान इन कर सान इन करने के बाद इस्टेप के इंटरफेस आ जाएगा मिक्सिमाम लोन अमाउन अप्टू 1 लग और नीचे आपको लोन अमाउन दिखने को मिल जाएगा 20,000, 30,000, 50,000 तो कोई भी एक लोन अमाउन चूज करने के बाद नीचे गो टू एट के वाइसी का जो अप्शन से वह पे क्लिक करने के बाद आजाएगा परसोनल डिटेल्स तो यह पे परसोनल डिटेल्स फिल करने के बाद आजाएगा फेस आइटिटी तो फेस आइटिटी तो फेस इंडर्फेस आ जाता है लोन एप्लिकेशन तो यह पर लोन अमांट और टेन वाड़े सिलेक करना होगा तो मैं जो यह पर लोन अमांट सिलेक किया वन लग और टेन वाड़े सिलेक किया 360 डेस के लिए और नीचे आपको सिकूर्टी डिपोजीट दिखने को मिल जाएगा अपको दिखने को मिल जाएगा तो कोई भी पीमें कापशन चूज करके अगर आब लोग के लिए पहले 448 डिपोजीट पे कर देते हैं तो आगे ज़के लोगों को लोन नहीं मिलेगा cash coefficient एक fraud आप्लिकेशन है और ये application लोन प्रोवेट नहीं करता है स्रिफ लोन के नाम लोगों से security deposit ले लेता है और आगे ज़के loan provide नहीं करता है और गैस अब लोगों के एक चीज़ में clear कर देता हूँ कोई भी loan applications अगर आपको बोलता है कि loan amount bank हत्में पाने के लिए पहले आपको एक security deposit पे करना होगा तो भो सब applications पे अब लोग कभी भी loan के लिए apply ना करें ये सब applications fake होता है कभी भी loan provide नहीं करते सिब loan के नाम लोगों से पैसा ले लेता है और आगे ज़के loan provide नहीं करता है तो guys cash elephant application एक fraud application है और अब लोग इस applications पे loan के लिए apply ना करें और लोन के लिए पहले security deposit पे ना करें तो गई सहीद आज का एक छोटा सा जान करें अगर अब लोग को वीडियो अच्छा लगे तो जोरू इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को जासे आदा शेयर कीजिए तो अब लोग के साथ मुलकात हो रहें नेक्स वीडिय में तब तक अब लोग अपना क्या लखने चाहिए हिंद बंदे मातरम